Hello everyone, myself Pramod Dhaka, team physics CLC Sikar. तो डियर, इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे दंगल का तीसरा मेजर पेपर। जैसे दंगल में टोटल मिलाकर ओवरऑल अपने 10 मेजर पेपर होने, फुल सिलेबस टेस्ट होने हैं 10, जिसमें से तीसरा पेपर जो है वो मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। तो डियर, हम अपनी प्रिपरेशन पूरी कर चुके हैं 100% और लास्ट टाइम में रिफाइनिंग का जो काम है, सिलेबस को वापस से रिफाइन करके देखना किस टॉपिक में अपन स्ट्रांग है, किस टॉपिक में अपन वीक है, वो बहुत अच्छे से अपना चल रहा है। कोचिंग में नाइट कैंप चल रहा है जिसमें सभी टीचर्स आपके पास अवेलेबल रहते हैं सब्जेक्ट वाइज। जैसे अभी रिसेंटली 3 से 5 तारीख तक फिजिक्स के इको के जो पेपर्स अपन ने पहले पढ़े थे, पहले जो टेस्ट दिए थे, उन पेपर्स को आपने दोबारा सोल्व किया। फिजिक्स से रिगार्डिंग जो भी आपकी दिक्कतें थी उनको अपन ने दोबारा से सोल्व किया। अब आगे केमिस्ट्री की बात होगी, फिर बायोलॉजी की बात होगी। तो हमारी तरफ से बिल्कुल आपके प्रिपरेशन के लिए 100% रिफाइनिंग के लिए जो भी तैयारियां हो सकती हैं वो चल रही है। तो अब साथ में आप भी अपने सिलेबस में जिन भी टॉपिक्स में थोड़ा बहुत आपको कहीं लग रहा हो कि कुछ छूट रहा है, तो उनको प्रॉपरली बायोकेम, डीटीएस और फिजिक्स इको सोल्व करके उन चैप्टर्स को खत्म करें, मतलब 100% कवर करें। बाकी पेपर NEET का इजी ही आ रहा है पिछले कुछ सालों से, कोई दिक्कत नहीं, इजी आएगा, कट ऑफ ज्यादा जाएगी, हार्ड आएगा, कट ऑफ कम जाएगी। तो पेपर के ड्यूरेशन में कभी भी घबराना नहीं है कि कहीं पेपर टिपिकल आ जाए तो बेटा आपके लिए नहीं, इंडिया में प्रिपरेशन कर रहे हर एक बच्चे के लिए वो पेपर टिपिकल होगा, और इजी आएगा तो आपके लिए नहीं, हर बच्चे के लिए इजी होगा। तो हम पेपर अकॉर्डिंग काम करेंगे। चलिए सर, पेपर को स्टार्ट करते हैं। इस वाले डिस्कशन को क्वेश्चन नंबर 1 से शुरू करते हैं कि a particle is revolving in a circle of radius capital R in vertical plane with the help of a string. कि एक पार्टिकल है वो एक सर्कुलर पाथ में, वर्टिकल प्लेन में सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व कर रहा है जिसकी रेडियस कैपिटल आर है और स्ट्रिंग की हेल्प से ऐसा कर रहा है कि लोअर मोस्ट पॉइंट पर सर्किल पे, सर्किल के लोअर मोस्ट पॉइंट पर रिक्वायर्ड स्पीड ताकि पार्टिकल सर्कुलर पाथ को कंप्लीट कर ले, उसकी वैल्यू कितनी होती है। तो अपने को अच्छे से पता है कि इस वाले केस में, इस वाले पॉइंट पर जो मिनिमम रिक्वायर्ड स्पीड होती है to complete the circle, that speed is under root में 5gr। So according to this second one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। नेक्स्ट यदि मैं फर्स्ट के बाद अगले क्वेश्चन की बात करूं, that question number 2। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहा जा रहा है, सॉरी 3 में पहुंच गए अपन, है ना।
Question number 2, the equivalent capacitance for two capacitors connected in parallel in given by, कि दो कैपेसिटर्स हैं, इनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस पैरेलल कॉम्बिनेशन में C1 plus C2 होता है और कुछ एरर के साथ अपने को वैल्यू दी गई है और अपने को C equivalent की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। हमने कहा जी साहब देखो C equivalent जो होता है ना उसकी वैल्यू C1 plus C2 है। इस वाले केस में जो मीन एब्सोल्यूट एरर्स होती हैं उन मीन एब्सोल्यूट एरर्स को ऐड कर दिया जाता है। तो इस वाले केस में मीन वैल्यू तो होगी 30 plus 50, that value is 80, और mean absolute error will be what 3। So according to this 80 plus minus 3 microfarad is the correct answer for this question. Third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The next one is question number 3। देखो बेटा क्वेश्चन नंबर 3 1D का क्वेश्चन है, सिंपल सा। इसमें बोला गया that a particle moves with a velocity v is equals to 2t cube along a straight line. The average speed in time interval t is equals to 0 to t is equals to 3 second. कि 0 से 3 सेकंड में मुझे पार्टिकल की एवरेज स्पीड बतलानी है और वेलोसिटी दी गई है। तो एवरेज स्पीड क्या होती है? फाइनल माइनस इनिशियल पोजीशन में divided by the time interval. अपने को वेलोसिटी गिवन है बेटा 2t cube, तो अपन यहां से पोजीशन कैलकुलेट करना चाहें तो इसको क्या पुट करेंगे? dx by dt, so that will be 2t cube dt. Let's integrate it, let's integrate it 0 to t. तो ये डाटा आया 2 t की power 4 divided by 4 and the limit goes from 0 to t. So this is t की power 4 divided by 2, this is the position. हमें 0 से 3 सेकंड में बात करनी है, तो जो फाइनल पोजीशन आ रही है पार्टिकल की that will be 81 divided by 2, 3 second put किया तो, और इनिशियल पोजीशन जो आ रही है पार्टिकल की that is 0, then the average speed is 81 divided by 2 minus में 0 divided by the time interval that one is 3। तो वैल्यू आ गई 81 divided by 2 into 3, cancel out हुआ 27 times, it is 27 divided by 2, so that value comes as 13.5 meter per second. So according to this, first one is the correct answer. चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 के बाद the next one is question number 4। देखिए फोर्थ में क्या कहा गया है, for a particle projected from horizontal surface the ratio of range to maximum height reached is. Okay, ये 3 अलग से ही रह गया है, क्षैतिज सतह प्रेक्षण की अधिकतम ऊंचाई का अनुपात है 3, ऐसे ही कुछ डाटा रह गया इसमें, कोई दिक्कत नहीं है।
कि पार्टिकल को हॉरिजॉन्टल सरफेस से फेंका, प्रोजेक्ट किया गया और मैक्सिमम हाइट, हॉरिजॉन्टल रेंज और मैक्सिमम हाइट का रेशियो बतलाना है। थीटा जो है वो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है। हमने कहा साहब देखो बहुत सिंपल सी बात है, पर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है किसके साथ? वर्टिकल के साथ। तो रेंज का फॉर्मूला तो वैसे भी U square two sine theta cos theta होता है, तो उसमें फर्क नहीं पड़ेगा, sine two theta divided by g. Maximum height का formula U square sine square theta होता है, तो 90 माइनस थीटा करते ही ये डाटा कोस स्क्वायर थीटा बन गया। अब हमें रेशियो कैलकुलेट करना है किसका, आर और एच का, तो यू स्क्वायर बाई जी से यू स्क्वायर बाई जी सही हो गया। Sine two theta comes as twice sine theta cos theta divided by <clears throat> this data is cos square theta into में 2। अब देखो ये cos theta से cos theta सही हो गया, 2 into 2 that value is 4 and this value is sin by cos that is tan theta. तो रेंज और मैक्सिमम हाइट का जो रेशियो है that is 4 tan theta, where theta is the angle of projection with vertical. चलिए सर क्वेश्चन नंबर फोर्थ के बाद the next one is question number 5। देखो बेटा जी 5 में क्या कहा गया, कंस्ट्रेंट मोशन का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा। A rod of mass small m and length small l is moving between particular smooth walls as perpendicular smooth walls as shown. मतलब फ्रिक्शन कहीं भी नहीं है। When the rod is at angle theta with the horizontal, ये थीटा पर है हॉरिजॉन्टल से, its end B is moving right with speed v, ये वाला एंड इधर v speed से जा रहा है, हमें एंड A की स्पीड बतलानी है। मैंने कहा साहब देखो ये है, इस डिस्टेंस को अपन कह दें लेट सपोज x और इसको कह दें y। जैसे जैसे x इंक्रीज होगा y डिक्रीज होगा, लेकिन इस रोड की जो लेंथ है that length will be constant, इस लेंथ में किसी टाइप का वेरिएशन नहीं होगा। तो we can say कि भाई x square plus y square is equal to L square and that is a constant quantity. चलिए डिफरेंशिएट करते हैं। X स्क्वायर का differentiation two x d x by d t, y square का differentiation two y d y by d t and L square का डिफरेंशिएशन 0। चलिए इसको इधर ले आते हैं, y minus y dy by dt that is x dx by dt, two cancel out हो गया, तो minus dy by dt, this is the velocity of B because y is decreasing with time, sign के साथ यही बतलाएगा, and this value will be x upon and y dx by dt, velocity of end B that is x at particular instant. अब देखो इसमें x upon y जो है y upon x tan theta है, तो x upon y किसके इक्वल होगा, x upon y will be cot theta, so this value comes as v cot theta, so according to this second one is the correct answer. बात ठीक है बेटा जी। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 5 के बाद next one is क्वेश्चन नंबर 6 कि if a constant force is applied on a body at rest, कि यदि बॉडी पर, बॉडी रेस्ट में है और इस पर एक कांस्टेंट फोर्स लगता है तो बॉडी की वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी? नहीं, बॉडी रेस्ट में है, velocity will be zero. Speed of body will be constant? नहीं, स्पीड कांस्टेंट नहीं होगी। Momentum of the body will be constant, momentum constant नहीं होगा। फोर्स लग रहा है तो momentum will change. But fourth option कह रहा है कि rate of change of velocity will be constant. Force लग रहा है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो गया, एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो गया, that means यदि एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो गया तो वेलोसिटी चेंज होगी and changing rate of velocity is known as acceleration. तो हमने कहा rate of change of velocity that is known that is known as acceleration, that will be constant. So for this question fourth is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सिक्स्थ के बाद the next one is question number seven. Seven में बोला गया है कि एक 10 केजी ब्लॉक का मास का ब्लॉक है। A block of mass 10 kg is kept on a rough horizontal surface on which a force capital F is acting as shown in the figure. इस पर एक फोर्स कैपिटल F लग रहा है डायग्राम के according. The coefficient of friction between the block and the surface is 0.4. इस ब्लॉक और इस सरफेस के बीच कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.4 है। The block is at rest और ब्लॉक रेस्ट में है। हमने एक्सटर्नल फोर्स लगाया, ब्लॉक रेस्ट में है, that means block surface के साथ मूविंग नहीं है तो कौन सा friction force, static friction force लगेगा। और इस केस में यदि मैं, हमसे पूछा गया है the frictional force acting on the block is, देखो जी इधर फोर्स का कंपोनेंट होगा root three F by two, इधर कंपोनेंट होगा एफ बाई टू, इधर एक नॉर्मल लग रहा होगा, इधर एमजी लग रहा होगा और बैकवर्ड डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा होगा। इस फ्रिक्शनल फोर्स की वैल्यू किसके इक्वल होगी? बोले जी root three F by two के इक्वल होगी। So third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं सेवंथ के बाद। Next one is question number 8, that a constant force is applied on a body of mass 4 kg to given it a displacement s is equals to t square by 2, कि एक कांस्टेंट फोर्स लग रहा है जिसकी वजह से इसका displacement equation s is equals to t square by 2 के अकॉर्डिंग वेरी कर रहा है। Work done by the agent applying the force up to time t is equals to 3 second, 3 second तक फोर्स लगाने में जो भी वर्क डन है वो कैलकुलेट करके बतलाना है। मैंने कहा भाई साहब देखो वर्क डन जो होता है ना that is final kinetic energy minus में क्या, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी। बोलो सही है क्या? बोला हाँ। तो S given है t square by two, इसका मतलब v की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी? बोले जी t के इक्वल आ जाएगी। ठीक है, स्पीड t के इक्वल आ गई, जीरो सेकंड पर स्पीड हो गई, इनिशियल स्पीड हो गई जीरो, तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी भी जीरो। थ्री सेकंड्स पर स्पीड जो है that is three, तो kinetic energy will be half into में मास इनटू में नाइन। ये डाटा कैंसिल आउट हुआ two times, so the work done will be what, 18 joule. So according to this first one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, एट्थ के बाद the next one is question number nine. Nine में बोला गया है कि two balls of equal mass of 4 kg each are moving with velocity 4 meter per second towards each other, collides inelastically. Okay, मतलब दो बॉल है, इस वाली बॉल का मास अपन m कहते हैं, इस वाली बॉल का मास भी m है, ये इधर आ रही है 4 मीटर पर सेकंड से, ये इधर आ रही है 4 मीटर पर सेकंड से, और इनमें इनइलास्टिक कोलिजन हो रही है। यदि कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन 0.5 है तो लॉस इन काइनेटिक एनर्जी बतलाना है। मैंने कहा मास सेम है तो ऑब्वियसली कोलिजन में एक दूसरे पर balls same impulsive force apply कर रही होंगी, तो लीनियर मोमेंटम में चेंज भी सेम होगा। मतलब यदि कोलिजन के बाद इसकी स्पीड v है तो इसकी स्पीड भी क्या होगी, v। अब उन्होंने कहा इनिशियल लीनियर मोमेंटम जीरो, फाइनल भी जीरो। फिर बोले जी कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन की डेफिनेशन लगा दो, speed of separation divided by speed of approach. This value is what, 1 by 2 into में 8 by 2 is equals to v. So speed comes as 2 meter per second after collision. Before collision it is 4 meter per second, after collision it is 2 meter per second. तो मैंने कहा लॉस इन काइनेटिक एनर्जी चाहिए तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी तो हाफ इनटू में 4 इनटू में 4 का स्क्वायर एंड 2 टाइम्स कर लेते हैं, कैंसिल आउट हुआ 2 times, this is 4 into 4 into 4, that is 64 joule. And final kinetic energy is half into में mass is 4 but the speed is 2, दो बॉल से 2 टाइम्स कर ले, this value is 16 joule. Initial kinetic energy is 64 joule, final kinetic energy is 16 joule. So we can say that the loss in kinetic energy that will be 48 joule. So fourth is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 9 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, question number 10। A force I cap plus j cap plus k cap Newton acts on a point r vector is equals to twice I cap plus twice j cap plus twice k cap meter. The torque on the force about the point R2 vector के रिस्पेक्ट में टॉर्क कैलकुलेट करना है।
तो भाई किसी भी फोर्स का जो टॉर्क होता है उसकी वैल्यू क्या होती है? R cross F. R position vector है उस पॉइंट का जिस पर फोर्स अप्लाई हो रहा है, किसके रेस्पेक्ट में? जिस पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है। तो अप्लाई किस पर हो रहा है? इस पर। किसके रेस्पेक्ट में कैलकुलेट करना है? इसके रेस्पेक्ट में। तो R vector will be two I cap plus two J cap plus two K cap minus of I cap plus J cap plus K cap. So the value comes as I cap plus J cap plus K cap. This one is R vector and the force vector is I cap plus J cap plus K cap. So we can say these two vectors, देखो देखने पर बिल्कुल इक्वल वेक्टर्स है, मतलब पैरेलल है, मतलब दोनों के बीच एंगल कितने डिग्री का? जीरो। तो दो वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट करना हो जिनके बीच एंगल जीरो डिग्री हो तो उसकी वैल्यू आएगी जीरो। तो इस केस में जो लगने वाला टॉर्क होगा that will be zero. So fourth one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। तो डियर क्वेश्चन नंबर 11 में देखिए कि a uniform rod of length 3 metre and mass 1 kg is free to rotate vertically about a fixed point capital A. Vertically इस पॉइंट के अबाउट रोटेशन के लिए फ्री है, लेंथ है 3 मीटर और मास है 1 kg। The rod is released from the rest in horizontal position. Rest से छोड़ा गया है और रोड का इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन पूछा गया है। मैंने कहा भाई साहब देखो इस रोड के सेंटर पर इधर फोर्स लग रहा होगा, कितना लग रहा होगा? बोले जी एम जी। ये लेंथ कितनी होगी? लेंथ एल ले लें तो एल बाई टू, बाकी और कोई फोर्स हिंज पॉइंट लगा रहा है, बट हिंज पॉइंट की वजह से जो फोर्स लग रहा है उसका टॉर्क नहीं होगा। तो रोड पर टॉर्क की वैल्यू आ गई M G L by two, that is I alpha. I कितना है? M L square by three into alpha. M L M L cancel out हो गया, तो इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन आया three G by two L. Mass पर डिपेंड नहीं किया, लेंथ पर डिपेंड कर रहा हूं। लेंथ कितनी गिवन है? बोले जी 3 मीटर, तो three G divided by two into three, तो इसका इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन जो निकल के आ रहा है that angular acceleration is what? G by two. So third one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 11th के बाद the next one is question number 12 कि the variation of gravitational potential for a uniform solid sphere of mass capital M and radius capital R with distance R from the center is best represented by, कि एक यूनिफॉर्मली यूनिफॉर्म सॉलिड स्फीयर है, इसके ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का डिस्टेंस के साथ फंक्शन बताना है। वैसे जनरली ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को माइनस में लेते हैं, पर कोई भी डाटा ऐसा है नहीं ना, नन ऑफ दीज कोई ऑप्शन है, तो हम बोल सकते हैं सर कि मैग्नीट्यूड की बात की गई है। अब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल जो है इनसाइड में वेरी करता है minus G M upon two R cube, three R square minus R square के अकॉर्डिंग, और आउटसाइड में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल वेरी करता है minus G M upon R के अकॉर्डिंग।
तो इसका जो करेक्ट ग्राफ आता है, बहुत फेमस सा ग्राफ है, थर्ड वाला जो है that is the correct answer, कि इनसाइड में पोटेंशियल डिस्टेंस के साथ डिक्रीज होता है मैग्नीट्यूड में, फिर उसके बाद डिस्टेंस इंक्रीज होने के साथ डिक्रीज होता है, बट वेरिएशन का ग्राफ जो है वो अलग-अलग होता है। इनसाइड में ये वाला होता है, आउटसाइड में ये वाला होता है। So third one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। ट्वेल्थ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the next one is question number thirteen. Thirteen में बोला गया that in the given reaction radioactive radiations are emitted in the sequence, कि इसमें जो रेडियो एक्टिव रेडिएशंस है वो किस सीक्वेंस में एमिट हो रही है। देखो बहुत सिंपल सी चीज है, Z और A दोनों चेंज नहीं होते तो गामा, केवल Z change होता है, A change नहीं होता तो बीटा। Z और A दोनों चेंज होते हैं, Z दो से A चार से, तो अल्फा पार्टिकल। देखो सबसे पहले वाले सीक्वेंस में Z change हुआ है, A change नहीं हुआ, तो यहां पर किसका एमिशन होगा, बीटा। फिर उसके बाद यहां से यहां वाले सीक्वेंस में Z जो है वो चार से, A चार से चेंज हुआ, Z दो से चेंज हुआ, that means particle होगा कौन सा, अल्फा। यहां वाले सीक्वेंस में ना तो Z change हुआ ना ही A change हुआ, that means particle कौन सा होगा, that will be gamma. So according to this second one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ट्वेल्थ के बाद the next, thirteen के बाद the next one is question number fourteen. Fourteen में बोला गया कि when a load of 1 kg is hang from a wire, from the wire, then extension of 2 mm is produced, कि एक केजी का वायर, एक केजी का मास हैंग करते हैं तो एक्सटेंशन 2 mm का आता है, उसमें स्टोर्ड एनर्जी पूछी गई है। तो हमें पता है कि स्टोर्ड एनर्जी जो है एक्चुअली में जब आप डाटा सोल्व करोगे, जैसे मान लो ये वायर है ना, ये सिंपल सा वायर है, और इसके साथ आपने एक मास पार्टिकल हैंग कर दिया और ये मास पार्टिकल यहां से एच डिस्टेंस नीचे चला गया, कितना, एच। तो मैंने कहा जी इस वाले केस में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में कितने का डिक्रीमेंट हुआ, mgh का, जिसमें से हाफ इसमें स्टोर हो जाती है, हाफ कितनी, हाफ mgh by two इस केस में, सिंपल वाले केस में। प्रूफ बोले जी हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, के की वैल्यू होती है वाई ए अपॉन एल और x is the extension that is H square. बोलो ठीक। अब मुझे बात करनी है वाई ए बाई एल की, तो बेटा जी यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला होता है capital F that is M G by A, साथ में डेल्टा एल बाई एल, है ना, अपन यही तो कहते हैं Y A upon L, that is F upon delta L. Delta L इस केस में कितना है, एच।
मैं डाटा पुट कर रहा हूं सीधा सीधा स्प्रिंग वाले केस को देखते हुए। देखो वाई ए बाई एल की वैल्यू जो है that is F upon H and this data is what, H square. गया, एफ किसके इक्वल है, एम जी, तो ये डाटा किसके इक्वल आया बेटा, M G H by two. बोलो ठीक बात है, ध्यान में रखने वाली सी चीज है, हमेशा ध्यान में रखिए। अब उसके बाद अपने बात में आते हैं, एम की वैल्यू वन, जी की वैल्यू टेन, एच की वैल्यू टू इंटू टेन की power minus three divided by two, two से टू सही हो गया। This value comes as 10 millijoule. So according to this, first one is the correct answer. काम की बात क्या, ये वाला डाटा कि mg h by two होता है। बोलो ठीक बात है। चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 14 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the next one is question number 15। 15 <clears throat> में बोल रहा है कि what will be the de Broglie wavelength of a proton and alpha particle of same kinetic energy। कि एक प्रोटॉन और एक alpha particle same kinetic energy के हैं, इनकी डी ब्रोगली वेवलेंथ। तो सबसे पहली चीज डी ब्रोगली वेवलेंथ होती है h upon P, जिसको अपन लिख सकते हैं under root two M K. P is the linear momentum ना। अब h same है, k same है, मतलब मैं कहूं lambda proton upon lambda alpha particle that will be k alpha divided by k proton. Now what is k alpha? Alpha particle का मास, यदि प्रोटॉन का मास m लेते हैं तो अल्फा पार्टिकल का मास आता है four M. Alpha particle is basically what? The nucleus of helium. यहां से ये डाटा रूट में फोर एंड that is to, तो इसका रेशियो जो आता है that ratio comes as two raise to one. चलिए सर आगे बढ़ाएं बात को, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 15 के बाद next one is question number 16 कि जनरली विथ, बहुत इंफॉर्मेटिव सा क्वेश्चन है कि generally with increment in temperature surface tension, तो सरफेस टेम्परेचर के इंक्रीमेंट के साथ सरफेस टेंशन क्या होता है, डिक्रीज होता है। इसी वजह से गर्म पानी में कपड़े जो है बहुत आसानी से धुलते हैं। मैंने जनरल वे में बात की है, तो जनरल वे में we can say कि टेम्परेचर इंक्रीमेंट के साथ सरफेस टेंशन जो होता है that surface tension decreases. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 16 के बाद next one is question number 17 कि the temperature of water is increased from 0 degree Celsius to 20 degree Celsius by heating it. कि टेम्परेचर जो है वो 0 से 20 तक इंक्रीज किया गया, the volume of water, water की वॉल्यूम पे क्या फर्क पड़ेगा? मैंने कहा मास तो उतना ही है, टेम्परेचर इंक्रीमेंट के साथ 4 डिग्री सेल्सियस पे डेंसिटी हाईएस्ट होती है, वाटर का थोड़ा सा अनोमिनस बिहेवियर होता है, और 4 के बाद डेंसिटी डिक्रीज। तो 0 टू 4 में, 0 degree to 4 degree Celsius density decreases, sorry density increases, volume decreases. और 4 degree Celsius to 20 degree Celsius डेंसिटी क्या होती है? डिक्रीज। मैक्सिमम होती है 4 पे, उसके बाद डेंसिटी डिक्रीज तो वॉल्यूम क्या होगा? इंक्रीज। तो volume first decreases then volume increases. So for this question fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 17 के बाद next one is question number 18 कि which among the following statement is correct, निम्न में से कौन सा कथन सही है। पहला बोला जा रहा है natural convection occurs only in gravity field. देखो कन्वेक्शन जो है ना, नेचुरल कन्वेक्शन के लिए क्या होता है कि जैसे ही बॉडी हीटअप होती है, जैसे मैं वाटर का एग्जांपल लेता हूं, बॉडी हीटअप होती है इस वाले प्लेस में से, तो यहाँ के जो पार्टिकल्स हैं वो एनर्जी गेन करके अपवर्ड मूव करते हैं और ऊपर के जो पार्टिकल्स हैं वो नीचे की तरफ मूव करते हैं, and that is due to gravity. इसी वजह से फ्रिज में फ्रीजर को जनरली ऊपर की तरफ रखा जाता है, उसमें नेचुरल कन्वेक्शन का थोड़ा सा प्रॉफिट हो जाता है। तो नेचुरल कन्वेक्शन के लिए अपने को ग्रेविटी मस्ट है, बट फोर्स्ड कन्वेक्शन फोर्स के थ्रू होना है तो वो ग्रेविटी फ्री स्पेस में भी किया जा सकता है। चलिए ऑप्शन से बात करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में natural convection occurs only in gravity free space, नहीं गलत बात। Natural convection can occur in space having gravity as well as gravity free, गलत बात। Forced convection occurs only in space having gravity, गलत। Forced convection gravity free space में भी हो सकता है। So for this question fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 18 के बाद next one is question number 19 कि if V average is the average speed and V RMS is the root mean square speed of molecules of ideal gas, तो then the ratio of V average by V RMS, हमें V average by V RMS का रेशियो बतलाना है। हमने कहा भाई साहब देखो ऐसा, V average का जो फॉर्मूला होता है वो root eight upon pi R T by M W है, मोलर मास को एम डब्ल्यू लिख रहा हूं, और आरएमएस स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है root three R T divided by MW, and we have to calculate the ratio of what? V average versus V RMS. So this ratio comes as under root में 8 upon 3 pi. For this question, first one is the correct answer. चलिए सर 19 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The next one is question number 20. 20 में बोला जा रहा है the pressure in a monoatomic gas increases from P naught to 3 P naught when its volume increases from V naught to 2 V naught. Pressure जो है मोनोएटॉमिक गैस का वो P naught से 2 P naught गया और वॉल्यूम गया V naught से 2 V naught तक। इंटरनल एनर्जी में इंक्रीमेंट पूछा गया है। इंटरनल एनर्जी होती है म्यू सीवी डेल्टा टी है ना, चेंज इन इंटरनल एनर्जी, और सीवी की वैल्यू मोनोएटॉमिक गैस के लिए three R by two, three by two, and this data is mu R delta T.
तो mu R T final minus mu R T initial, that is P final V final minus P initial V initial. लिख सकते हैं PV is equals to mu R T. मैं म्यू नंबर ऑफ मोल्स के लिए काम में ले रहा हूं। This data will be 3 P naught and 2 P naught, 2 V naught. So this is 6 P naught V naught minus में P naught V naught. So it is 5 P naught V naught, 3 by 2 into my 5 P naught V naught, that is 15 P naught V naught divided by 2. So the value comes as 7.5 P naught V naught. So second one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 20 के बाद next one is question number 21. 21 में बोला जा रहा है then an object in simple harmonic motion takes 0.250 seconds to move from its equilibrium position to its maximum displacement y is equals to 5 centimeter. Mean से मैक्सिमम तक जाने में टाइम लग रहा है 1 बाई फोर और ये डाटा होता है capital T divided by 4। इसका मतलब इसका टाइम पीरियड जो अपने पास है that time period is 1 second. Okay, और अपने से पूछा गया है what is the maximum velocity. अब भाई साहब देखो मैक्सिमम वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड जो दे रखा है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट that is 5 centimetre. तो मैंने कहा मैक्सिमम वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है that is omega, that is 2 pi by T into में एम्पलीट्यूड 2 पाई, तो time period is 1 and the amplitude is 5, so this value comes as 10 pi centimetre per second. So fourth one is the correct answer. बोलो ठीक बात। चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 21 के बाद next one is question number 22। 22 में बोला गया है a wave is described by the equation this. Here x is in meter, t is in second and we have to calculate the speed of the wave. तो हमें पता है स्पीड ऑफ द वेव का जो फॉर्मूला होता है ना, that is coefficient of t, that is pi, divided by coefficient of x, कितना है 5 पाई। बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, coefficient of t divided by coefficient of x, and that value comes as 1 by 5। और 1 बाई 5 की बात की जाए तो बोला जाए तो sir 0.2 metre per second is the correct answer, that is the speed of wave. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 22 के बाद next one is question number 23 कि at a 20 metre from a line source, काम पे ध्यान, काम की बात पे ध्यान देना बेटा, यहाँ लाइन सोर्स बोला गया है, रेखा स्रोत है ना, इससे 20 मीटर की डिस्टेंस पर साउंड की इंटेंसिटी 40 डीबी है, तो मेरे को सोर्स से 10 मीटर की डिस्टेंस पर साउंड की इंटेंसिटी डीबी में बतलानी। मैंने कहा साहब देखो साउंड की इंटेंसिटी लीनियर सोर्स के लिए 1 अपॉन are पर डिपेंडेंट होती है, और beta 2 minus beta 1 that value will be 10 log 10 R two by R one, sorry R one by R two, inverse ratio होता है ना इंटेंसिटी का, I one by I two लिखेंगे बेटा उसको, that is are one, अपन ऐसे लिखेंगे ten log ten I two minus ten log ten I one, so this value will be ten log ten I two by I one, I two by I one बोले तो आई इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है, तो R one by R two, distance ten log ten, initial distance is 20 and the final distance is 10, तो 20 by 10 that is log 2, log 2 की वैल्यू 10 log 2 ये वाली वैल्यू होती है 2, सॉरी 3, बीटा 1 की वैल्यू है 4, बीटा 1 की वैल्यू है 40, so it is beta 1 plus 10 log 10 2, this value is 3, so this value comes as 43 dB. So first one is the correct answer. चलिए सर 23 के बाद next one is question number 24। 24 में बोला जा रहा है कि दो पॉइंट चार्जेस हैं, 2 microcoulomb and 18 microcoulomb are separated by a distance of 6 centimeter. दोनों के बीच का सेपरेशन 6 सेंटीमीटर है। The location of zero intensity point, मुझे जीरो इंटेंसिटी पॉइंट की लोकेशन बतलानी है। या देखो सर सिंपल सी बात, दोनों चार्जेस नेचर में सेम है, मतलब जीरो इंटेंसिटी पॉइंट कहीं बीच में लोकेटेड होगा। मान लो लेट सपोज 18 18 माइक्रोकूलम से डिस्टेंस x है, तो यहां से डिस्टेंस 6 माइनस एक्स हो जाएगी। जीरो इंटेंसिटी पॉइंट मतलब जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी 2 माइक्रोकूलम की वजह से है, उतनी ही इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी 18 माइक्रोकूलम की वजह से होगी। यदि मैं इसको Q कहूंगा, this will be 9Q, तो KQ, K तो कैंसिल आउट हो गया, 9Q upon x square, Q तो सही हो गया, x comes as 3 into six minus x, उधर गया 4x is equals to 18, x की वैल्यू आ गई अपने पास 4.5 सेंटीमीटर, मतलब 18 माइक्रोकूलम से डिस्टेंस होगी 4.5 और 2 माइक्रोकूलम से डिस्टेंस होगी 1.5 centimetre. So according to the given options second one is the correct answers. चलिए सर 24 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 25। 25 में बोला जा रहा है the electric field at a point perpendicular to the direction of dipole moment P of a short electric dipole, the angle theta is. मतलब पॉइंट ए पर इलेक्ट्रिक फील्ड डाइपोल की वजह से डाइपोल मोमेंट के परपेंडिकुलर है, तो मेरे को ये बतलाना है कि वो एंगल कितना होगा। सुनो बेटा जी, यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड यहां से अल्फा एंगल पे जो होता है ना, उसकी वैल्यू होती है टेन अल्फा की वैल्यू टेन थीटा।
divided by two. ठीक बात। अच्छा अब सुनो, मैंने कहा ये एंगल थीटा और ये एंगल अल्फा। अगला कह रहा है कि यहां जो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इसके परपेंडिकुलर है पी के, मतलब ये वाला एंगल थीटा पी के पैरेलल लाइन ये, ये दोनों परपेंडिकुलर है, मतलब अल्फा प्लस थीटा की वैल्यू किसके इक्वल है, पाई बाई टू। मतलब अल्फा किसके इक्वल है, pi by two minus theta. दोनों तरफ टेन लगा दो, टेन अल्फा की value tan pi by two minus theta, that will be cot theta. इधर से tan alpha is tan theta by two and here cot theta is one by tan theta. तो आपका टेन स्क्वायर थीटा किसके इक्वल आया, टू के, तो थीटा किसके इक्वल आया, टेन इनवर्स रूट टू के। So according to this first one is the correct answer. बात ठीक है क्या भाई? वो एंगल पे जाता जाता है, उस एंगल का formula tan alpha is equal to tan theta divide by two. वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है KP upon R cube, R the distance, under root of one plus three cos square theta. बोलो ठीक है। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 25 के बाद। Next one is question number 26। 26 में बोला गया है the work done by an external agent, external force to carry a point charge Q naught from a point A to B on the same equipotential surface. A से B तक सेम इक्विपोटेंशियल सरफेस पे लेके जाएंगे तो वर्क डन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो सीधी सी बात है साहब, distance between A and B is D, V is the potential of equipotential surface. केवल डराने के लिए डाटा दिए गए, बोला जी इक्विपोटेंशियल सरफेस पर यदि पार्टिकल डिस्प्लेस होता है तो work done by electric field zero, work done by external agent भी कितना, जीरो। तो इस वाले केस में वर्क डन की वैल्यू जो अपने पास कैलकुलेट होकर आ रही that is zero. So fourth is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 कि in the circuit shown in the figure charge stored in the capacitor of capacitance 30 microfarad. 30 microfarad के कैपेसिटर पर स्टोर्ड चार्ज बताना है। मैंने कहा तीनों सीरीज में, मतलब चार्ज क्या कुछ दिया नहीं गया हो तो चार्ज क्या सेम। इट्स नॉट नेसेसरी कि सीरीज कॉम्बिनेशन में कैपेसिटर्स पे चार्ज सेम होगा, बट कुछ नहीं देते तो अपन जनरली सेम मानते हैं, मतलब इस पर, इस पर और इस पर तीनों पर सेम। तो मैंने कहा सी इक्विवेलेंट कैलकुलेट कर लूं, one by fifteen plus one by thirty plus one by ninety, LCM ninety आया, six plus three plus one, that value is ten, so one by nine micro. So C equivalent comes as nine microfarad. 40 volt के साथ लग रहा है तो charge is Q is equals to CV, तो 40 इंटू में 9, that value comes as 360 microcoulomb. So charge on the capacitor is 360 microcoulomb. First one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 27 के बाद the next one is question number 28। देखो साहब क्या कहा गया, कि the VI characteristics of a non ohmic device is shown in the figure. एक डिवाइस है नॉन ओमिक है, जिसका वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स डायग्राम में अपने को दिखाया गया है। हमें वो रीजन बताना है जिसमें रेजिस्टेंस नेगेटिव है। हमने कहा भाई साहब इस केस में आई और वी के बीच है तो कोई दिक्कत नहीं है, इनवर्स ऑफ स्लोप हो जाएगा, पर जहाँ स्लोप पॉजिटिव वहाँ रेजिस्टेंस पॉजिटिव, जहाँ स्लोप नेगेटिव वहाँ रेजिस्टेंस नेगेटिव। तो इस वाले एरिया में स्लोप पॉजिटिव रेजिस्टेंस पॉजिटिव, इस वाले एरिया में स्लोप नेगेटिव रेजिस्टेंस नेगेटिव, इस वाले एरिया में स्लोप पॉजिटिव रेजिस्टेंस पॉजिटिव। तो इस वाले एरिया में बीसी में रेजिस्टेंस जो होगा that will be negative. So for this question third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 28 के बाद the next one is question number 29 कि एक करंट कैरिंग स्क्वायर लूप है, एज लेंथ है 1 मीटर और हमें इसके सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बतलाना है। मैं कहा देखो स्क्वायर वाले केस में एक वायर का निकालो 4 टाइम्स करो, that is the magnetic field at centre. यदि लेंथ ए होती तो perpendicular distance A by two, तो 4 times of mu naught I single wire की वजह से इंटू में 4 पाई आर, ये वाला एंगल 45, ये भी 45, तो साइन 45 प्लस साइन 45। बोलो ठीक है क्या? अब सुनो, ये तो सही हो गया, ये data 1 by root two plus one by root two that is root two, by two by root two that is root two, ये 2 ऊपर गया तो two root two mu naught I upon pi A. Side length कितनी दी गई है? Side length is 1। So according to this second one is the correct answer. भी करना क्या है? सिंगल वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करो, उसको 4 टाइम्स करना है, सिंगल वायर्स की वजह से कैलकुलेट करना है। तो हमने कहा जी यहाँ से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है that is A by two, ये वाला जो एंगल होगा this will be 45 degree, this angle will be also 45 degree. तो mu naught I upon 4 pi distance into में sine theta 1 plus sine theta 2। So second is the correct answer. चलिए 29 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 30। The magnetic line of force inside a bar magnet. एक बार मैग्नेट में मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स कैसी होती है? इनसाइड। बोले जी इनसाइड में, जैसे मैंने कहा ये एन है और ये एस है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे जाती है। आउटसाइड में घूम के आएँगी किसकी तरफ? एन से एस की तरफ। और इनसाइड में किसकी तरफ होती है? बोले जी इनसाइड में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होती हैं वो एस से एन की तरफ, मतलब साउथ पोल से किसकी तरफ? नॉर्थ पोल की तरफ होती है। So according to this first one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, 30 के बाद 31, कि the magnetic flux through a circuit of resistance 10 ohm is changed from 20 weber to 30 weber in 5 millisecond.
The charge passed through the circuit during this time. Charge calculate करना है तो चार्ज कभी भी डिपेंड नहीं करता कि आप कितने टाइम इंटरवल में ऐसा कर रहे हैं। चार्ज की वैल्यू डायरेक्टली इसके ऊपर NEET में क्वेश्चन आया हुआ है डायग्राम के साथ, delta phi divided by resistance R होता है। तो बोले जी डेल्टा फाई की वैल्यू 10 आ रही है और रेजिस्टेंस जो है that is also 10 ohm, दे रखा है ना 20 वेबर टू 30 वेबर, तो 30 minus 20 that is 10 divided by the resistance that is also 10. So according to this the charge flown is 1 coulomb. So second one is the correct answer. चलिए सर 31 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें। The next one is question number 32. A capacitor and a resistor are connected in series across an AC supply. कि एक एसी सप्लाई के अक्रॉस कैपेसिटर और रेजिस्टेंस जोड़ा गया। और अपने से ये पूछा गया which of the following phasor diagram may be correct, निम्न में से कौन सा फेजर डायग्राम करेक्ट है। हमने कहा भाई साहब देखो ऐसा है, यदि कैपेसिटर और रेजिस्टेंस दोनों है तो होता क्या है, यदि ये आई है तो ये वी आर होता है और ये वीसी होता है। कैपेसिटर में करंट लीडिंग होता है, वोल्टेज लैगिंग होता है, तो सोर्स का वोल्टेज इधर आएगा, इसका मतलब वोल्टेज से करंट लीडिंग होता है। अब डायग्राम के थ्रू बात को बतलाना है। देखो इसमें वोल्टेज से लैगिंग है करंट, इसमें वोल्टेज से लीडिंग है बट फाइव बाई टू के फेज से है, इसमें वोल्टेज से लैगिंग है तो ये भी नहीं होगा। इसका मतलब ये वाला जो डायग्राम है first one that is the most appropriate answer, so first one is the correct answer. चलिए सर 32 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 33। The direction of EM wave propagation is along. EM wave के प्रोपोगेशन की डायरेक्शन किसके अलोंग होती है? इलेक्ट्रिक फील्ड के नहीं, परपेंडिकुलर होती है। मैग्नेटिक फील्ड के नहीं, परपेंडिकुलर होती है। बी क्रॉस ई या ई क्रॉस बी, तो इसका करेक्ट आंसर होता है ई क्रॉस बी। तो मैग्नेटिक फील्ड की, सॉरी, ईएम वेव्स में डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन जो होती है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर और उसकी डायरेक्शन ई क्रॉस बी के अलोंग होती है। चलिए सर 33 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 34 कि light wave of frequency 5 into ten की power 14 hertz travels through a glass with a refractive index 1.5, wavelength पूछी गई है लाइट की क्या होगी। मैंने कहा भाई साहब देखो ऐसा, frequency v is equal to क्या होता है एफ लैम्डा, तो लैम्डा की वैल्यू v by F और v की वैल्यू होती है c by mu, where mu is the refractive index. अब c की वैल्यू होती है 3 इंटू टेन की पावर 8, ये डाटा आया थ्री बाई टू इंटू में refractive index that is three by two into में frequency that is five into ten की पावर 14। मैंने कहा 3 से 3 सही हो गया, ये 2 ऊपर गया, two by five that is zero point four into ten की पावर माइनस सिक्स, चार पावर बैलेंस करें तो फोर थाउजेंड इंटू टेन की power minus ten, so we can say that the wavelength will be 4000 angstrom. So fourth one is the correct answer for this question. चलिए सर 34 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 35।
देखो बेटा जी 35 में क्या कहा गया है, a combination of convex and concave lens placed in contact is has power 4D। मतलब दो कॉम्बिनेशन की पावर जो है वो 4D के इक्वल है। मैंने कहा यदि कॉम्बिनेशन की बात की जाती है, लेंस पास पास है, कुछ कहा नहीं है तो फिर अपन पास पास वाले केस से ही सोल्व करेंगे। 1 upon F one plus 1 upon F two and this value is the power, so it is 1 by 4। Concave lens की फोकल लेंथ 100 सेंटीमीटर है और मुझे कॉन्वेक्स लेंस की focal length calculate, convex lens की पावर कैलकुलेट करनी है। So 1 upon F comes as 1 by 4 plus में पावर, सॉरी 1 अपॉन एफ क्यों लिखेंगे इसको, कुछ इस टाइप से नहीं लिखकर पावर पी तो लिखना है, power is 4, so this data will be not 1 by 4, this will be 4। If this is 4 so this will be 4 plus 1। हमसे कॉन्वेक्स लेंस की पावर पूछी गई है and the power is what, 5 dioptre. So for this question second one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 35 के बाद next one is question number 36। देखिए इस सेक्शन में टोटल 15 सिंगल चॉइस क्वेश्चंस हैं और जिसमें से आपको कोई भी 10 अटेम्प्ट करने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चंस के साथ। सबसे पहले कि रिजॉल्विंग पावर जो होती है माइक्रोस्कोप की वो किसके लिए मैक्सिमम होती है। मैंने कहा भाई साहब देखो सुनो बात को, रिजॉल्विंग पावर जो होती है वो वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, रिजॉल्विंग लिमिट प्रोपोर्शनल होती है 1.22 लैम्डा बाई डी, और रिजॉल्विंग पावर जो होती है वो वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी तो इसका आंसर वो होगा जिसमें वेवलेंथ लोवेस्ट है, उसके लिए रिजॉल्विंग पावर हाईएस्ट होगी। तो यदि मैं विबग्योर से चलता हूं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, देखो जी रेड वेवलेंथ हाईएस्ट है, ये नहीं होगा। ग्रीन, ग्रीन से छोटी वेवलेंथ का, ऑरेंज ज्यादा का है, ब्लू कलर जो है वो सबसे लोवेस्ट वेवलेंथ का है, तो उसके लिए रिजॉल्विंग पावर जो होगी that will be highest. So for this question third is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। तो चलिए सर क्वेश्चन नंबर 37 की बात करें कि the intensity of the centre of the screen in white DSC is 8 I naught. Maximum होता है सेंटर पे और उसकी वैल्यू 8 आई नॉट गिवन है। यदि किसी एक स्लिट को कवर कर दिया तो सेंटर पर इंटेंसिटी क्या हो जाएगी? <coughs> देखो यदि दोनों स्लिट्स की इंटेंसिटी सेम होती है आई, तो सेंटर की इंटेंसिटी होती है 4 आई। किसी एक को कवर कर दोगे तो आई बचती है। <coughs> हमने कहा सेंटर की इंटेंसिटी 8 आई नोट है, इसका मतलब सिंगल स्लिट की इंटेंसिटी कितनी है, 2 आई नोट। अब आपने क्या किया, वाईडीएससी के सेटअप में किसी एक स्लिट को कवर कर दिया। अब जो भी साइड लाइट आएगी वो इसी के थ्रू आएगी सब प्लेस पे, तो सेंटर पे मैक्स इंटेंसिटी कुछ नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, मतलब केवल सिंगल स्लिट की वजह से होगी, तो सिंगल स्लिट की खुद की वजह से इंटेंसिटी टू आई नोट है, तो उसकी वजह से सेंटर पर भी टू आई नोट होगी और स्क्रीन के जितने भी पॉइंट्स हैं उन सारे पॉइंट्स पर इंटेंसिटी सेम होगी। चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 37 के बाद नेक्स्ट की बात करें क्वेश्चन नंबर 38 कि a light of wavelength 200 nanometer falls on a photosensitive metallic surface whose work function is this, stopping potential पूछा गया है। हमने कहा जी यदि <clears throat> 2000 एंगस्ट्रॉम, 2200 नैनोमीटर तो 2000 एंगस्ट्रॉम बोल सकते हैं। So <clears throat> this will be the energy of incident light. दो जीरो से दो जीरो गए, 12.4, 6.2। तो इंसिडेंट लाइट की एनर्जी जो है that is 6.2 electron volt. Max work function कितना दे रखा है 4.2, तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो आएगी एमिटेड फोटो इलेक्ट्रॉन्स की that will be 2 electron volt. तो इसके बेसिस पर यदि मैं बात करूं तो स्टॉपिंग पोटेंशियल जो मेरे पास आएगा that stopping potential will be 2 volt. So third is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 38 के बाद next one is question number 39 कि an hydrogen atom in ground state is excited by a monochromatic light of wavelength 975 angstrom. तो इसके करस्पॉन्डिंग यदि अपन नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस की बात की गई है तो एनर्जी की बात करें ना पहले तो देखो इसकी एनर्जी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स होती है, ये माइनस थ्री पॉइंट फोर होता है, ये माइनस में वन पॉइंट फाइव वन के आसपास का डाटा होता है, ये वाला डाटा <clears throat> माइनस में zero point eight nine electron volt का होता है, एट फाइव सॉरी। तो जब अपन इसके करस्पॉन्डिंग एनर्जी की बात करते हैं तो 975 के करस्पॉन्डिंग एनर्जी मतलब 12400 बट्टे में 975, तो ये जो एनर्जी आती है ना बेटा ये इस वाले ट्रांजिशन के करस्पॉन्डिंग आती है। मतलब ग्राउंड स्टेट में ली हुई एनर्जी की वजह से पार्टिकल फोर्थ स्टेट में जंप करके जाता है। <coughs> यदि फोर्थ से वापस आएगा तो नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस तो गिन के भी निकाल सकते हैं अपन। पॉसिबल ट्रांजिशंस की बात कर लेते हैं और इसके बेसिस पर यदि मैं नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस की बात करूंगा the number of spectral lines will be 6, so third is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 39 के बाद next one is question number 40। 40 <clears throat> में बोला गया है the current I an inductor varies with time as shown in the diagram. Diagram के अकॉर्डिंग वेरी कर रही है, किसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ का टाइम के साथ ग्राफ शोन है। देखो बेटा जी, इंड्यूस्ड ईएमएफ जो होता है सबसे पहली बात minus L D I by D T होता है, बोलो ठीक है। अब minus L D I by D T होता है, पहले D I by D T negative है, स्ट्रेट लाइन है मतलब slope constant, D I by D T यहां पर करंट कांस्टेंट हो गया, मतलब बाद में तो ईएमएफ जीरो है, पहले कॉन्स्टेंटली डिक्रीज हो रहा है फिर कॉन्स्टेंटली लीनियरली इंक्रीज हो रहा है, तो <clears throat> D I by D T का डाटा जो है वो कांस्टेंट आएगा बट नेगेटिव में आएगा, तो वीएल कैसा आएगा, पॉजिटिव, और बाद में कैसा आएगा, negative. So fourth is the correct answer. बोलो ठीक बात है क्या सर, बात समझे? VL is equals to L D I by D T. इस वाले केस में स्लोप जो आएगी that will be negative, तो वीएल will be positive. इस वाले केस में स्लोप जो आएगी that will be positive, तो वीएल will be negative. और बाद में स्ट्रेट लाइन की स्लोप क्या होती है, constant. So fourth is the correct answer. चलिए सर 40 के बाद नेक्स्ट वन की बात करें, 40 के बाद नेक्स्ट वन is 41 कि that a sample of radioactive element contains 2 into 10 की पावर 16 एक्टिव न्यूक्लियाई, हाफ लाइफ गिवन है और ये बताना है कि नंबर ऑफ डिकेड न्यूक्लियाई कितने होंगे 30 डेज के बाद। देखो बेटा जी, यदि शुरू में एन नोट, तो एक हाफ लाइफ के बाद एन नोट बाई टू और दो हाफ लाइफ के बाद N naught by four, thirty days दो हाफ लाइफ, तो अनडिकेड कितने हो गए भाई, रिमेनिंग ये तो डिकेड हो गए three N naught by four, मतलब थ्री बाई फोर इंटू में टू इंटू टेन की पावर सिक्सटीन, ये घटा, तो डिकेड नंबर ऑफ न्यूक्लियाई जो है that is 1.5 into ten की power sixteen. So third is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, 41 के बाद next one is question number 42, which among the following colour is scattered most in atmosphere. तो स्कैटरिंग सबसे ज्यादा किस कलर की होती है, जिस कलर की वेवलेंथ सबसे कम होती है। That's why sky seems blue. बोला वॉयलेट दिखना चाहिए, नहीं, इंटेंसिटी का भी फर्क पड़ता है, ब्लू की इंटेंसिटी काफी होती है वॉयलेट के कंपैरिजन में। तो सबसे ज्यादा स्कैटरिंग किसकी होती है, ब्लू कलर की होती है, रेड की नहीं होती है। इसी वजह से अपने को स्काई कैसा दिखता है, ब्लू दिखता है। इस वाले केस में यदि आप बात करोगे जो गिवन कलर्स है उसमें बात की जाए तो फिर इस टाइप के केस में क्या होता है, इस टाइप के केस में हम बात करते हैं, हम सन की स्कैटरिंग की बात नहीं कर रहे, हम ये बोल के कि सब चारों कलर्स की इंटेंसिटी लगभग सेम सी है, तो फिर स्कैटरिंग के केस में सबसे ज्यादा स्कैटरिंग किसकी होगी, बोले जी वॉयलेट की होगी, जिसकी वेवलेंथ सबसे कम है उसकी स्कैटरिंग सबसे ज्यादा होगी। So according to this third one is the correct answer. चलिए सर 42 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 43। Two amplifier having voltage gain 100 and 200 are connected in series. The overall gain of the amplifier, तो ओवरऑल गेन जो होता है, दो एम्पलीफायर होते हैं तो A1 into A2, तीन होते हैं तो A1 into A2 into A3, चार होते हैं तो A1 into A2 into A3 into A4, दो एम्पलीफायर है तो A1 into A2 मतलब 100 into 200, so 20,000 is the gain for this amplifier. So second is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें तो चलिए सर क्वेश्चन नंबर 44 की बात करें कि the energy band diagram of a semiconductor material is shown in figure. Material कैसा है, हमने कहा जी देखो ऐसा है, इस वाले क्वेश्चन में यदि ये डायग्राम ये नहीं होता फर्मी लेवल, यदि ये नहीं होता तो ये एक सेमीकंडक्टर का होता, किसका? इंट्रिंसिक का। यदि ये दोनों ओवरलैप्ड होते तो वो किसका होता? मेटल का। यदि फर्मी लेवल डायग्राम के बेसिस पर बात की जाए तो एन टाइप सेमीकंडक्टर में फर्मी लेवल जो होता है वो इस वाले प्लेस पर होता है और पी टाइप सेमीकंडक्टर में फर्मी लेवल जो होता है वो इस वाले प्लेस पर होता है। तो अपने से ऐसा पूछा गया है कि किस केस में ऐसा हो रहा है, मतलब एन टाइप सेमीकंडक्टर है या पी टाइप सेमीकंडक्टर है, तो according to the given information N type semiconductor जो है उसमें फर्मी लेवल जो होता है वो कंडक्शन बैंड से थोड़ा सा नीचे की ओर होता है। तो second is the correct answer. चलिए सर 44 के बाद आगे की ओर बात करें, the next one is question number 45। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 45 की बात करते हैं कि the output of the logic circuit shown in the figure is, कि जो डायग्राम में लॉजिक सर्किट दिखाया गया है उसका आउटपुट बतलाना है। मैंने कहा भाई साहब देखो यहां पर नोर गेट है और यहां पर नैंड गेट है, नोर गेट के दोनों इनपुट सेम है, तो मैं कहा OR gate A plus A that is A, और नोर गेट की बात करोगे that is A bar. NAND gate में दोनों इनपुट बी सेम है तो B dot B that is B, और नैंड गेट है तो बी बार। मतलब यहां का डाटा ए बार और यहां का डाटा बी बार। अब यहां पर मैं बात करूं, देखो ये ए बार है और ये बी बार है और नोर गेट है, मतलब यदि मैं इसको वाई वन कहूं तो वाई वन की value A bar plus B bar और उसका भी क्या बार, तो मैं इसको अलग अलग करके लिखना चाहूं तो A double bar B double bar लिखा जा सकता है, मतलब this data will be A dot B. अब ये डाटा वाई वन की वैल्यू ए डॉट बी आई, देखो ये वाई वन है ये वाई वन है, तो Y one dot Y one that is Y one, और नोट और लगा हुआ है आगे तो वाई वन बार, मतलब वाई की वैल्यू किसके इक्वल होगी? बोले जी वाई वन बार के, मतलब वाई की वैल्यू वाई वन बार के इक्वल आनी है। That means according to this fourth one is the correct answer. बात को आगे बढ़ाए, चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 45 के बाद next one is question number 46। बोला गया है to send 10% of main current through a moving coil galvanometer. एक मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर है, उससे 10% करंट भेजनी है। शंट रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस 45 ओम, मतलब उसका गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस 45 ओम है। शंट रिक्वायर्ड पूछा गया है। मैंने कहा देखो ऐसा है, गैल्वेनोमीटर और शंट दोनों पैरेलल में, आपने 10% करंट इसमें से भेजी तो 0.1 आई, तो बची हुई 90% इसमें से गई, and both of these are connected in parallel. तो मैंने कहा 0.1 आई इंटू में resistance 45 is equal to 0.9 I into में शंट रेजिस्टेंस एस कह दूं मैं, आई से आई सही हो गया, एक पॉइंट से पॉइंट सही हो गया। So shunt resistance comes as 45 divided by 9, so the required shunt resistance for this process is 5 ohm. बोलो ठीक है। चलिए सर आगे बढ़ाते हैं। 46 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें 47।
It is difficult to cook rice in an open vessel by boiling it at high altitude because of high altitude पे क्या होता है, हाई एल्टीट्यूड पे प्रेशर लो होता है। यदि प्रेशर लो हो गया तो बॉइलिंग पॉइंट जो है वो भी वाटर का लो हो जाएगा। पहली प्रॉब्लम तो ये, एक तो लो प्रेशर हो गया वहां पर, तो लो प्रेशर में उसको बॉयल होने में भी, मतलब जो अपना राइस है उसको बॉयल होने में भी परेशानी होगी। दूसरा, वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है that also decreases. So water का बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज, आप जैसे ही वेसल में वाटर रखा, गर्म किया, वाटर तो वेपर हो गया, तो उसको बॉयल होने के लिए, राइस को बॉयल होने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो नहीं मिल पा रही है। किस वजह से? प्रेशर लो हो गया, लो बॉइलिंग पॉइंट की वजह से ऐसा हो चुका है। So according to this third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट अपन 47 के बाद 48 की बात करें। 48 में कहा गया है that a Carnot engine with sink temperature at 17 degree Celsius has an efficiency of 50%. 17 degree Celsius पे सिंक है तो एफिशिएंसी 50% है। How much should its source temperature be change? Source का टेम्परेचर कितना चेंज करना चाहिए ताकि एफिशिएंसी 60% हो जाए। सिंक का टेम्परेचर सेम रखना है। मैंने कहा 1 by two is equals to 1 minus 290 divided by T source. और दूसरे केस में 3 by 5, 60%, 1 minus 290 divided by T source dash. देखो यहां से इस डाटा को इधर रख के कैलकुलेट किया तो 290 divided by T source that is 1 by 2, मतलब टी सोर्स आया बेटा जी 2958, 580 केल्विन। इधर वाले केस में 290 divided by T source dash is equals to 1 minus that is 2 by 5। तो यदि मैं कैंसिल आउट करूं तो ये वाला डाटा मेरे पास टी सोर्स डैश की वैल्यू जो आ रही है that is 290 into में 5 बाई 2। देखो ये जो डाटा था ये 290 इंटू में 2 था और ये 290 इंटू 5 बाई 2 मतलब 290 इंटू 2.5 है ना। तो डेल्टा टी एस सोर्स के टेम्परेचर में चेंज हुआ 0.5 इंटू कितने का बेटा 290 का, मतलब 290 divide by 2, 290 divide by 2, that value comes as 145 kelvin. So according to this second one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें 48 के बाद next one is 49। That 40 gram of argon is heated from 40 degree Celsius to 100 degree Celsius. Heat absorbed at constant volume is, constant volume पर heat की absorbed क्या होगी? देखो इसमें लमसम का डाटा है ना, क्योंकि 40 ग्राम आर्गन कई बार 39 लेते हैं मोलर मास, कई बार 40 लेते हैं, तो अपन 39 और 40 दोनों से कर सकते हैं। तो मैं इसमें मोलर मास 40 लेकर कर रहा हूं, आप 39 लेकर भी करोगे तो लमसम में डाटा वही आएगा जो मैं बतला रहा हूं, क्योंकि बाकी सारे डाटा जो है वो वेरिएशन बहुत ज्यादा है तो उनकी बात नहीं करेंगे। मैंने कहा कि कांस्टेंट वॉल्यूम पर इसका टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस करना है, तो number of moles that is 1, CV molar monoatomic gas है तो 3R by two and temperature difference is 60, R की value 2, so this value comes as 120 calorie. आप 49 डिवाइडेड 40 डिवाइडेड बाय 39 भी करोगे तो डाटा जो है, सॉरी this value is 180, 60 into 3 ना, that is 180 calorie. तो डाटा जो है वो 180 से थोड़ा सा ज्यादा हो जाएगा, लेकिन बाकी कोई आंसर उसके आसपास का है भी नहीं। So we can say third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 39 के बाद क्वेश्चन नंबर 49 के बाद 50 कि in the circuit shown the current through 8 ohm resistor is same before and after connecting E, value of E is, मतलब E को लगाने से पहले और लगाने के बाद करंट में कोई चेंज नहीं हुआ, तो तभी नहीं होगा जब इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप और इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप क्या होगा, सेम। तो जी सर दोनों के अक्रॉस, मतलब जितना इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप है वही इसका पोटेंशियल हो जाए तो इसमें से कोई करंट फ्लो नहीं करेगा। बोले जी ठीक है। हमने कहा जी एक काम करते हैं, पहले सर्किट में करंट निकाल लेते हैं, that is 12 divided by 6 plus 10 plus 8, that is 14 24, that is 1 by 2 ampere. 1 by 2 तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना आया, 8 ओम के अक्रॉस, that is 4 volt. तो इस बैटरी का जो ईएमएफ होगा that EMF will be also 4 volt. Okay dear, so that's all from my side in this discussion. बाकी बेटा जम के मेहनत करें, we will do very good in this exam. इस बार NEET 2022 हम लोगों के लिए, बिल्कुल हम लोगों के लिए ही बना है, क्योंकि हमने बहुत ज्यादा मेहनत की है, इसके गवाह आप और हम दोनों ही हैं। तो ठीक है dear, all the best for your exam. जय CLC.